एमसीडी चुनाव को लेकर BJP सांसद प्रवेश वर्मा ने दिल्ली के सीएम केजरीवाल पर गंभीर आरोप लगाए। ZEE News के साथ खास कार्यक्रम ZEE मंच दिल्ली में प्रवेश वर्मा ने कहा कि आप एमसीडी टिकट बेचने में ईमानदार है। प्रवेश वर्मा ने कहा कि सीएम केजरीवाल झूठ बोलने में माहिर हैं।
कैसे हैं आप? क्योंकि काफी भाग दौड़ हो रही है, चौदह चौदह रोड शो आप एक दिन में आप लोग कर रहे हैं, कितना चुनौतीपूर्ण है, क्या माहौल लग रहा है चुनाव का?
हर चुनाव को भारतीय जनता पार्टी बहुत ही सीरियसली लेती है, चाहे वो हमारी लोकसभा का चुनाव हो, विधानसभा का चुनाव हो और चाहे वो निगम का चुनाव हो। तो सभी की इच्छा होती है कि जब हमारे पार्टी का सबसे बड़ा त्यौहार चल रहा है चुनाव, तो सभी उसमें अपना बेहतर से बेहतर पार्टिसिपेशन करें। और हमारी लोकसभा में 38 सीट्स हैं, 38 वार्ड्स हैं।
ये अपने गाँव में स्टेशनरी बिजनेस शुरू करके हर महीने दो लाख कमा रहे हैं। आपके गाँव में भी ये करना है तो ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए।
तो हमारी पिछली कॉरपोरेशन में हमने 30 सीट्स को जीता था और इस बार वो 30 से ज़्यादा जीते, इसके लिए मेहनत चल रही है।
मेहनत चल रही है और ताबड़तोड़ मेहनत चल रही है, इसकी तारीफ करनी होगी और इसके लिए तालियाँ मुझे लगता है बजनी चाहिए, क्योंकि निगम का चुनाव है, लेकिन ऐसा लग रहा है दिल्ली में जैसे कोई त्योहार आ गया हो, क्योंकि एक दिन में चौदह रोड शो मायने रखता है, मैंने पहले भी जिक्र किया।
बिल्कुल।
लेकिन केजरीवाल साहब आपको सिर्फ बीस सीटें दे रहे हैं, क्या फायदा इतनी मेहनत का?
मैं आज आपके सामने बहुत ही इंटरेस्टिंग फिगर रखना चाहता हूँ। अभी-अभी हरियाणा में बाई इलेक्शन हुआ था आदमपुर विधानसभा का, और आपने सुना होगा अरविंद केजरीवाल जी को बोलते हुए कि मैं हरियाणा का रहने वाला हूँ, और उनका जो पुश्तैनी परिवार है वो उसी विधानसभा में रहता है। और वो विधानसभा इलेक्शन से पहले उन्होंने एक सर्वे कराया कि मैंने एक सर्वे कराया है, उसमें आम आदमी पार्टी को 60% वोट मिल रहा है और उनको वोट कितना मिला, 0.25%। और उससे भी इंटरेस्टिंग बात यह है कि उसी सीट पर जहां पर उनका परिवार रहता है और उनके परिवार की 18 वोट है, और उस बूथ के ऊपर आम आदमी पार्टी को केवल 2 वोट मिली है। तो जो उनका परिवार है, उनका सगा परिवार है, वो भी उनको वोट नहीं कर रहा है। तो ये इन्होंने गोवा में जाकर बोला कि भाई हमारी सरकार आ रही है, ये हमारा मुख्यमंत्री का उम्मीदवार है। उन्होंने उत्तरांचल में जाके बोला, उत्तर प्रदेश में बोला, तो क्या हुआ? तो उनको वो, उनको एक बहुत अच्छी कला है कि वो बहुत अच्छे से झूठ बोलते हैं।
और वो कोई ऐसा नहीं कि इतना काम करते हैं और इतना झूठ बोलते हैं, वो कोई काम ही नहीं करते, ना उस काम को सोचते हैं, वो केवल झूठ बोल देते हैं। और दिल्ली वाले सारे ढूंढते रहते हैं कि कहाँ पर है स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी जिसका वाइस चांसलर भी बन गया, उसकी कोई लैंड ही नहीं है। दिल्ली में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी कहाँ बनेगी उसकी कोई लैंड ही नहीं है, मगर अरविंद केजरीवाल ने उसका वाइस चांसलर भी बना दिया। तो जो उनके सर्वे हैं, जो उनकी, जो वो ये कहते हैं कि आम आद-, आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी या भारतीय जनता पार्टी को 20 सीट आएंगी, तो मैं आज आपके मंच पर ये कहना चाहता हूं, 7 तारीख को गुजरात का रिजल्ट आएगा जहां पर वो कह रहे हैं कि हमारी सरकार बनेगी। एक सिंगल सीट भी आम आदमी पार्टी नहीं जीतेगी गुजरात में, एक सिंगल सीट की बात कर रहा हूं मैं। और हिमाचल में उनकी सारी सीट पर जमानत जब्त हो जाएगी। दिल्ली में आप अगर जाकर देखेंगे, सर्वे करेंगे, लोगों से बात करेंगे, तो आपको ये एहसास होगा कि उन्होंने अपना एक भी वायदा पूरा नहीं किया। आज वो कहते हैं गारंटी कार्ड, भाई गारंटी कार्ड से पहले आप अपनी रिपोर्ट कार्ड तो लेके जाइए। 8 साल में आपने क्या किया वो तो बताइए।
लेकिन रिपोर्ट कार्ड तो वो आपका भी मांग रहे हैं कि आपने पंद्रह साल में एमसीडी में क्या किया है, यही सवाल वो आपसे कर रहे हैं।
अगर मैं आपको बताना चाहूं, अगर आपके पास में 12-13 घंटे हैं तो मैं आपको एमसीडी ने क्या किया मैं आपको बता सकता हूं।
नहीं, जल्दी जल्दी अगर हो सकता है तो पांच पॉइंट बता दीजिए, दिल्ली वाले सुन रहे हैं।
बिल्कुल, दिल्ली में पिछले 8 सालों में अरविंद केजरीवाल ने एक भी सरकारी हॉस्पिटल नहीं बनाया, मगर हमारी गरीब एमसीडी ने मेरी लोकसभा तिलक नगर में माता गुजरी हॉस्पिटल बनाया। ये एमसीडी का काम नहीं होता है। एमसीडी का काम होता है कि साफ सफाई करना, पार्क बनाना, मगर एक हॉस्पिटल बना देना। और हमारी लोकसभा में एक उन्होंने वेस्ट टू वंडरलैंड पार्क बनाया कि जितना कबाड़ था सारा दिल्ली का, वो सारे लोहे को इकट्ठा करके एक वहां पे मिनी इंडिया बना देना। दिल्ली में एमसीडी ने 11,000 पार्कों का सौंदर्यीकरण किया। दिल्ली में एमसीडी ने 4 लाख एलईडी लाइट लगाई, 4 लाख, उसके पोल भी लगाए तो उसमें लाइट भी लगाई। तो आज हमारे दिल्ली की पावर कंजप्शन उससे कितनी ज़्यादा बचती है ये हम सबको पता होना चाहिए। कोविड के समय जो मैं एमसीडी की सबसे बड़ी उपलब्धि मानता हूं कि कोविड के समय जब दिल्ली में लॉकडाउन था, दिल्ली सरकार पूरी तरीके से गायब थी, अरविंद केजरीवाल जी कहीं नहीं दिख रहे थे, उनका कोई एमएलए मंत्री कहीं नहीं दिख रहा था, ये एमसीडी के हमारे निगम पार्षद थे और हमारे सारे सफाई कर्मचारी थे जो अपने घर से बाहर निकलकर अपने गले में, अपने माथे पर कफन का फंदा बांधकर और वो सड़कों पर निकल के सैनिटाइज कर रहे थे। हमारे कई सफाई कर्मचारियों की उसमें मृत्यु हो गई। हमारे निगम पार्षद, मेरे ही क्षेत्र के निगम पार्षद सतपाल खेरवाल, वो अपने क्षेत्र में सैनिटाइज करते करते हमारा निगम पार्षद मर गया कोविड में। और इससे बड़ी कुर्बानी एमसीडी क्या देगी?
ये अपने गांव में स्टेशनरी बिजनेस शुरू करके हर महीने दो लाख कमा रहे हैं। आपके गांव में भी ये करना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।